तो मटर का ये स्वादिष्ट नाश्ता बनाने के लिए आपको तीन कटोरी रवा ले लेना है एक बर्तन में। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा मट्ठा डालकर आपको चलाते जाना है और एक मीडियम कंसिस्टेंसी का घोल तैयार कर लेना है। आपके पास मट्ठा नहीं है तो आप दही भी यूज़ कर सकते हैं, बट एक साथ पूरा मट्ठा या दही ना डालें, अदरवाइज़ आपका घोल गीला हो सकता है। तो इस घोल को हमें गाढ़ा ही रखना है, मीडियम कंसिस्टेंसी का रखना है और उसको ढक करके हम छोड़ देंगे। देन हम एक बर्तन में गर्म पानी कर लेंगे। इस गर्म पानी में हम यहाँ पर दो कटोरी लगभग मटर डाल रहे हैं, तो इसको ढक करके अच्छे से उबाल लेंगे। अब इस उबली हुई मटर को एक छन्नी में हम स्ट्रेन कर लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब इस उबली हुई मटर में हम लहसुन, अदरक और दो हरी मिर्ची डालकर इसका दरदरा पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट को आपको दरदरा ही रखना है, बिल्कुल बारीक ना करें। तो अब इस पिसी हुई मटर में को हम अपने रवे के घोल में डाल लेंगे और यहाँ पर हम शिमला मिर्ची डाल रहे हैं। आप इसके अलावा कोई और वेजिटेबल चाहें तो वो भी मिक्स कर सकते हैं। देन हम इसमें लाल मिर्च, वाइट पेपर, गरम मसाला, चाट मसाला और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसको अच्छी तरह से चला लेंगे। इसको आपको अच्छे से मिला लेना है, ऊपर के से नीचे की तरफ बहुत अच्छे से इसको मिला लेना है। देन सभी मसाले अच्छे से मिला लेने के बाद हम इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड करेंगे। यहाँ हमने तीन ब्रेड के ब्रेड क्रम्स इसमें ऐड किए हैं और इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अगर आपको घोल गाढ़ा लगता है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी या फिर मट्ठा भी ऐड कर सकते हैं और इसको एक भजिए की कंसिस्टेंसी वाला हमें एक घोल तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं रखना है। इस तरह का कुछ आपका घोल होना चाहिए भजिए की कंसिस्टेंसी वाला। देन हम तवे पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और यहाँ पर दो चम्मच अपना घोल डालेंगे, लगभग दो चम्मच हम डाल रहे हैं और इसको पतला सा फैला लेंगे। जितना भी पतला मोटा आपको जैसा रखना है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं और इसको सेट कर लेंगे। इसका शेप थोड़ा सा हम सेट कर देंगे। देन हम ऊपर से भी तो इसमें थोड़ा सा तेल डालकर इसको ढक करके रख देंगे लगभग दो तीन मिनट के लिए। देन दो तीन मिनट बाद आप देख सकते हैं कि ये सिक गया है एक तरफ से। देन हम इसको पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी सेम हम सेक लेंगे और आपका मटर का स्वादिष्ट नाश्ता तैयार है।